कुरक्षेतर की लक्ष्मन कलोनी में उस समय हड़कंप मजगया जब एक इलाज के लिए पंचकुला गई महिला का करोना सेंपल पॉजिटिव मिला। सुचना मिलते ही स्वास्ते विबाग की टीम परशासनिक दस्ता मौके पर पहुंचा वे इलाके को कंटेनमेंट खेतर बना कर सील करने की परक्रिया आरंब करने के साथ साथ महिला को कुरक्षेतर के लोकुनायक जैपरकाश नारायन अस्पताल में आइसलेशन वार्ड में भी के लिए गई थी वहां इस महिला का कोरूना टेस्ट किया गया तो यह महिला पॉजिटिव निकली जिसके अधार पर महिला को कुरक्षेतर के लोकुनायक जैपरकाश अस्पताल के आइसलेशन वोर्ड में रखा जा रहा है कि महिला है वो जो अपना पत्री को प्रेशन कराने के लिए प्रस्कुला जाते है और वहीं से न को कुछ तारेया भी कुछ निगा से करते हैं पॉस्क्तिव है नंक्तिव हैं लास्ट में कान अए तो यह जो बलिया लगा रहे हो इसका हाँ यह प्रसंद करेगा जिसको तो इसको बंद कर रहे हो आप बिल्को बंद कर रहे हैं तो इस महिला को बेज दिया वहां पर ने एक टीम आई हुए है और वहीं आपके पास है डॉक्तिव आई हूँ है तो यह लोग जो है तो दिन पहले एलकेमिस को इसे पन्च्पुला किसी अपने ओपरेशन के लिए तो नहीं है यहां लेकिन आलग विसमें कोई लक्षण नहीं है बिमारी का एक हमने जरुआ को लीड़ी खिट से हमने वीज के भी है और परिबार के सेंप्सों के भी सैंपने जाएंगे और तनुसा जो है जो कारवाई है तो अभी । अभी उनको लेडिर को आपने अपने उसमें कुरिं अभी सिविल हॉस्किटर उसका सेंपलिंग के लिए लेकर गए हैं उसको आइसलेशन में रखा जाएगा और परिवार के जो सदसे हैं उनकी भी सेंपलिंग की जाएगी तो वह जो आप बता रहे हैं कि उनका सेंपल को रफिवाया था ये पंच्छुला में जी अलकेमिस्क मे सेंपलिंग के लिए सब्सक्राइब करें सच कहूं और बेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले